Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में जिस रिक्रूटमेंट की हम बात करेंगे वो यहाँ पर राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी कोटा की तरफ से यहाँ पर ये वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें यहाँ पर अलग अलग ब्रांच वालों के लिए अलग अलग पोस्ट हैं, जैसे कि यहाँ पर प्रोफेसर, जो एसोसिएट प्रोफेसर आदि की वैकेंसियाँ यहाँ पर निकाली गई है। सिविल, इलेक्ट्रिक, मेन मैकेनिकल जो इंजीनियर्स है उनके लिए, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर जो है professor, associate professor and assistant professor के लिए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसमें टोटल एट वैकेंसी यहाँ पर जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पर सिविल इंजीनियर्स के लिए रहेगी, जिसके बारे में आगे हम डिटेल में बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर कैटेगरी वाइज ये जो पोस्टें हैं सिविल इंजीनियर्स के लिए, यहाँ पर जो असिस्टेंट प्रोफेसर की यहाँ पर वैकेंसी रहेगी, टोटल आठ वैकेंसी का जो है कैटेगरी वाइज डिवाइडेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें टू वैकेंसी जनरल के लिए, थ्री एससी के लिए, टू एसटी के लिए, वन ओबीसी विथ बैकलॉग की मिलाकर यहाँ पर टोटल इस तरह से एट वैकेंसी यहाँ पर है। बाकी इसी तरह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक, मैकेनिकल आदि के लिए भी यहाँ पर जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर अपनी अपनी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, जो आपको चाहिए इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके पास जो है यहाँ पर डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए आपकी रिलेवेंट ब्रांच से, यानी कि आप civil engineering से अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास civil engineering से आपके पास डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए, जो कि यहाँ पर civil engineering के ही जो यहाँ पर अलग अलग फील्ड हैं उनकी डिटेल यहाँ पर दी गई है। इसी तरह से कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिक वाले आदि की भी यहाँ पर डिटेल दी गई है, तो इस हिसाब से आप यहाँ पर देख लें। तो बस डिग्री यहाँ पर जो है मस्ट यहाँ पर रहेगी, जो आपको यहाँ पर चाहिए उसी के आधार पर आप जो है यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इसमें अप्लाई करने से पहले अगर आपके पास एक्सपीरियंस वगैरह है तो वो भी आप टर्म्स कंडीशन के साथ जो भी यहाँ पर रहती है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर जो है एनओसी वगैरह आपको यहाँ पर सबमिट करनी होगी, ताकि फाइनल सिलेक्शन में उसका यहाँ पर कुछ आपको फ़ायदा मिलता है। जॉब की यहाँ पर बात करें तो जॉब ये परमानेंट बेस पर यहाँ पर रहेगी, बिल्कुल फिक्स यहाँ पर बेस पर, जिसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर जो असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट है उसके लिए टू ईयर का एक यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड रहेगा, जिसमें से वन ईयर की यहाँ पर ट्रेनिंग होगी, वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड होगा एंड उसके बाद यहाँ पर जो है फाइनल सिलेक्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें, स्टार्टिंग में टू ईयर का यहाँ पर जो है एक तरीके से आपकी ट्रेनिंग होगी एंड उस ट्रेनिंग के बाद जो है यहाँ पर जो भी यहाँ पर आपकी सैलरी है, मैक्सिमम जो मिनिमम जो भी पे यहाँ पर मिलेगा उसके हिसाब से फाइनल यहाँ पर सिलेक्शन आपका दे दिया जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई का आप यहाँ पर देख सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको अपने पूरे जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेंगे जो मांगे गए हैं, बेसिक से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर एक्सपीरियंस से संबंधित, आपकी डिग्री से संबंधित एंड आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट जो भी होते हैं वो आपको इनके ऑफिशियल एड्रेस पर ऑफलाइन सबमिट करने होंगे। इन्होंने एड्रेस यहाँ पर दे रखा है, उसकी डिटेल आपको मिल जाएगी। वहाँ पर आपको एक फॉर्म सेंड करना होगा। यहाँ पर आपको एक फॉर्म भी आपको दिख जाएगा आगे, जो आपको यहाँ पर मिल जाएगा इसी नोटिफिकेशन के साथ। तो वहाँ से आप ये फॉर्म डाउनलोड कर लें और उस फॉर्म के हिसाब से जो है सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करके आप यहाँ पर भेज सकते हैं।
बाकी यहाँ पर जो भी टेस्ट वगैरह यहाँ पर जो रहेगा उसका पैटर्न है वो भी यहाँ पर साफ आपको अटैच मिल जाएगा, उसका लिंक भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके जो भी इनका सिलेबस वगैरह है वो यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी यहाँ पर एग्जाम का पैटर्न रहेगा। फीस की बात करें तो यहाँ पर फीस पाँच सौ रुपये की यहाँ पर जनरल कैटेगरी एंड दो सौ पचास रुपये की यहाँ पर बाकी की कैटेगरी के लिए है। तो यहाँ पर जो भी रिजर्व कैटेगरी है उसके अंदर यहाँ पर केवल राजस्थान के कैंडिडेट ही जो है यहाँ पर काउंट किए जाएंगे एंड यहाँ पर जो भी राजस्थान के बाहर के कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी में नहीं आएंगे, तो वो भी यहाँ पर ध्यान रखें। यहाँ पर जो है आप ऑल इंडिया से यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से आप जो है वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी है वहाँ पर आपको काउंट नहीं किया जाएगा। इसमें केवल जनरल कैटेगरी है वही आपके लिए रहेगी, जो भी अदर कैटेगरी के यहाँ पर जो रहेंगे। तो इसमें इन्होंने जो अप्लाई करने के लिए जो बता रखी है वो डेट यहाँ पर आपकी लास्ट तीस नवंबर यहाँ पर रहेगी। इस डेट से पहले पहले आपको जो आपका फॉर्म है वो आपको पूरी तरह से फिल करके इनके बताए गए एड्रेस पर, इनके बताए फॉर्मेट में आपको यहाँ पर सेंड करना होगा। उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो आपको एनवेलप पर यहाँ पर जो लिखेंगे एंड जो इनका एड्रेस है, दोनों चीज़ें यहाँ पर दी गई है, ये आपको यहाँ पर मिल जाएगी नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने पर। साथ ही साथ इसका जो फॉर्म आप देख पाएंगे, ये इनका यहाँ पर एक फॉर्म रहेगा, ये फॉर्म भी आपको यहाँ पर अटैच मिल जाएगा इन्हीं के नोटिफिकेशन के साथ, या फिर आप इनकी ऑफिशियल Website से आप डाउनलोड यहाँ पर जो है इसको कर लेना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको फिल करना होगा, जो भी आपकी कैटेगरी है उसके हिसाब से आप यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो पोस्ट आप यहाँ पर लिख दें। इसके अलावा यहाँ पर जो है आप फोटो अपलोड कर पाएंगे। इसी तरह से बाकी की जो डिटेल्स है यहाँ पर जितनी भी मांगी गई है, जब बाकी ये सारी आपको फिल करनी है और जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मांगे गए हैं सारे आपको यहाँ पर जो है अटैच करने हैं। तो इस हिसाब से फॉर्म आपको सबमिट करना है, मतलब ऑफलाइन आपको भेजना है स्पीड पोस्ट के माध्यम से इनके बताए गए एड्रेस पर। इसमें जो भी आपके रिजर्व कैटेगरी वगैरह आदि जो भी यहाँ पर है उन सभी को भी आपको मेंशन करते हुए इन्होंने यहाँ पर पूरी डिटेल यहाँ पर कंप्लीट दे रखी है। ये सभी आपको जो है यहाँ पर अटैच करनी होगी, जो जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मांगे गए हैं सेल्फ अटेस्टेड करके। अब लास्ट में यहाँ पर बात करते हैं जो भी यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर रहेगी उसके बारे में। तो उसके लिए इन्होंने जो यहाँ पर दे रखा है इनकी ऑफिशियल Website पर, तो यहाँ पर इन्होंने जो अपना सिलेक्शन प्रोसेस एंड क्राइटेरिया का जो यहाँ पर दे रखा है फॉर्म, उसके हिसाब से सिलेक्शन का प्रोसेस कुछ इस तरह से यहाँ पर रहेगा, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो क्राइटेरिया रहेगा सिलेक्शन का, ये यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर जो भी यहाँ पर पोस्ट यहाँ पर रहेगी अलग अलग कैटेगरी वालों की, उनके लिए यहाँ पर रहेगा। जिसमें यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ पर जो है नंबर्स जो आपके रहेंगे मार्क, उनको यहाँ पर डिवाइड किया गया है वेटेज वाइज। इसमें आप देख सकते हैं रिटन टेस्ट आपका होगा, सब्जेक्ट वाइज उसके सेवेंटी नंबर हो गए, इंटरव्यू परफॉर्मेंस में यहाँ पर ट्वेंटी नंबर है। इस तरह से यहाँ पर टोटल सौ नंबर का रहेगा। बाकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर जो है मार्क का जो वेटेज है वो यहाँ पर मिलेगा। तो इस तरह से यहाँ पर बाकी जो टेस्ट वगैरह रहेगा उसका सिलेबस भी जो है आपको इनकी जो है ऑफिशियल Website पर अपलोड कर दिया जाएगा, वहाँ से आपको यहाँ पर देख पाएंगे। तो उसके लिए आप इनकी ऑफिशियल Website के टच में रहें, जल्दी जो है इनकी Website पर जो ये सिलेबस रहेगा वो अवेलेबल हो जाएगा आपको।
तो ठीक है फ्रेंड्स, बाकी की डिटेल के लिए आप जो है इनको डाउनलोड कर ले, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। पूरी फुल डिटेल के लिए आप जो है इनकी ऑफिशियल Website पर जाकर इन नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करके वहां से बाकी की डिटेल यहां पर देख सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद। इसी तरह से न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.